पर फोगों यहां पर लोग इतना ज़्यादा मगर्व जी मोधी जी मोधी जीजी इसे नहीं लुटर अटेसे नहीं ज़ा नहीं मूभी त। मतलब इतना appreciation के यार ऐसे लगता कि तो अपने मुलत में इतना नहीं कुड़ने को proto-mode मिलता है असलामोलेकुनमसे स्ट्रियकार वेंगे डिवर यूटीब चैनल कि जामेरान रेक्शन इस में और होस्तिजावासीम अमेर साथ है महरानासी नाजरीन बराक उबामा जो के USA के एक्स प्रेजिटेंट है और उन्होंने जो है एक उन्हें स्टेट्मेंट दिया और इंडिया के हवाले से और उसके उपर उन्हें काफी ज्याता बैक्लैश है स्टेटमेंट कुछ इस तरह की थी के उबामा ने का जी के इंडिया के अंदर जो है मानौरिटी इसको खास और पर जो मुस्लिम मानौरिटी देना उसको बहुत से इश्यूज है और जबके उबामा के जब अबामा फुद प्रेजिडेंट थे और उनकी जो गवर्मेंट थी उसके अंदर ये था के छे रिनौंग जो मुस्लिम कंट्री थे उनके उपजा बॉम्बिंग की गई थी यूएस कवर्वेंट की जानब से यूएस आर्मी की जानब से तो बामा ने इस स्टेटमेंट किस तरह सी दिया एक वीडियो है वीडियो को देखते हैं और वीडियो क कर रहे हैं अपनी स्टेटमेंट को लेकर यहां में आप देख पाएंगे भरत की जो वित्मंत्री है दिम्ला सितरमल इन्हों ने ये का है कि बराक उबाम वो व्यक्ति जिसने छे मुस्लिम मजॉर्टी कंट्रीज को बॉम किया है वो स्टेटमेंट्स दे रहा है इंडिया मे फनेस विश्टर ने दी है उसके लावाब यूएस में भी देखोगे न तो कई लोग आलोचना कर रहे हैं बराक उबामा की पुल अपार स्टेटमेंट की इस ट्रॉपिक पर वाइदा वे मैंने वीडियो पराई थी कि बराक उबामा ने कहा क्या था उस वीडियो में मैं आ वेगा काम कर चुके हैं वो कह रहे हैं कि उबामा को अपनी एनर्जी लगानी चाहिए इंडिया के साथ यूएस रिलेशन्स को स्ट्रॉग करने में रादल दर क्रिसाजिक इंडिया जिससे इंडिया यूएस रिलेशन्स को नेगेटिव इंपार्ट आता है तो डिसकस करें का इंटेगरेटर सिमिलेटर को अप्लेक्स है मतलब के कल को माली यह कोई निया निवल आफ़सर आता है उसको समझना है कि बहुत जादा एड़ास इस्ट्वायर ब्रिगेट कां कैसे करती है इन सब स्क्रीज का मतलब क्या होता है तो अराम से इस सिमिलेटर में यह सब किज समा सकता है यह जो खिड़की के बाहरा देख रहे हो यह सब 3D है यह अच्छली है इस जश्टर सिमिलेटर तो इंडिया ने अपना पैला सिमिलेटर नादिया है बगाईए केस का नाम क्या रखा गया है रिशा दूरूव रखा होगा है यह है आपकी आप्शन दूरूव ब दूरूव जा लाग रहे हैं दूरूव जा लाग रहे हैं तो वह ने एक कंट्री को उजट किया है तो वह है युनाइटेट स्टेट्स अव अमारेका आठ बार मोदी जी यूएस जा चुके है जपान साथ बार जर्मनी और फ्रांज छे बार एवन रश्या आप अगर हैं के इडिया ने एवन युएस ने भी दाऊंगा दोनों कंट्रीज ने एक दुसरे को कितनी जादा इंपोर्टेंस दी है और जो रिसेंट विजट थी पी एपोधी की टू यूएस ये बिलकुल हिस्टोरी थी इंडिया अर्थमेस एकॉर्ड का एक मेंबर बन चुका है इस पर मैंने अलग से विडियो ना रखी है तो मैं सेफोर्ट किया है समझा रखा है वर्ल अफेर्स पर और उस सब के इलावा इंडिया और युएस ने एक जॉएट स्टेट्मेंट में इस टॉपिक पर आज या कल में आपको एक अलग से विडियो मिल जाएगी के एक एक बहुत ही जाना सक्सेसल मुझेट थी और पीया मोधी ने इडिशन ली ये वीडियो भी कनी है रिलीस इनकी युएस मुझेट को लेकर मैं चाहता हूँ है जो छोटी सी क्लिप है ये आप देखें फिर हम आएंगे है गुबावा की स्टेट्मेंट पर मुझे चुत यसे लग नहीं भारत में है जिस तरा की उनकी ऊपर देखें युनाइट युगा इस चूरी युणिवर्सल लोगा इस युद्यू युथ आप लाइफ लाइफ कर दो घोसा। आप अज़ा अव्य आटा नाझा नाग नाझा नाग आटा थाइव की अज़ा बॉल थाइव को बॉल है वाउ कि अज़िए क्या शच्ट के है अगले के बीबी को यह से पगना है जासे अपन ही है करें, वाहिद आउष्में, रामदार, स्वागत, एक्प्राच के अट्रीज करोडी आच्रीज अच्छीज करोड देस्वासियों का सन्मार हैं, एक्सोचालीज करोड देस्वासियों का दोर हैं, एक्सोचालीज करोडीज देस्वासियों का दोर हैं. आपर एक दूसरे की कंट्री पे हुमन राइट्स के इशू पर कॉमेंट करती है तिंच ठीक है इंडिया भी कह चुका है कि वी आ कंसर्ट अबाइट्स के इंडिया माइट पुल अपार्ट ये को सच पर सोचना चाहिए था और मुझे अजीब से लगता है कि उबामा ने ऐसी इस बेंट देखे हो थी क्योंकि ये बहुत ही जदा नाब तोल कर कॉमा फुस्था भी वहुत ही नाब तोल के लगाते हैं मगर जो इनकी स्टेटमेंट थी कि इंडिया में हिंदू इंडिया मुस्लिम इंडिया ऐसी बात है जो उन्हें कही है और यह था कि अगर मैं पीए मोधी से बिलता तो मैं को लग लेका जाता और कहता कि देखिये ये जो मिनौर्टीज का इशू है इस पर आपको फोकस करना होगा इस सब की वज़े से इंडिया से और इवन यूएस के कई लोगों से एक रियाक्शन आ रहा है और यहां पे आप देख पाऊगे तो गार्डियन का अर्टिकल है गुबामा रिमार्स और इंडिया स्क्रीटमेंट ऑफ मुसलिम्स हिपोक्रिटिकल ये का है इंडिया के मिनिश्टर ने यहां पे आप देख पाऊगे इंडिया स्क्रीटमेंट गार्डिकल ये का है और दोगले क्यों है तो गले इन ने यहां पर इस किये का है क्योंकि ऊप्वामा छे मुसलिम मुझार्टिकल को बॉंग कर चुके हैं मैं चातूँ एक तो इस स्टेटमेंट है मा जब कि विदेश के विशे के बारे में थोड़ा सयं रख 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 हो पुरें। युनाइट स्टेट्स के विशे में हम अच्छा फ्रिंशिप मा चाहते हैं। लगर उदर से भी भारत के रिचेस टॉबर्ट्स के वोपर एक युवस्ज ये आरफ है। उनके कमन्स आ जाता है राष्ट्रपती जीने कुछ पाथें बोब रहें। जहां शाइद छे देशों के खिलाग जहां मुस्लिम पोपलेशन टॉमिनेट हैं। पॉबम हुई हुने के कालों। सुरिया से लेकरके, यमन के लेकरके, साथी के लेकरके, एराग के लेकरके, बोबम ही होुँआ। मेरे पास सित्रा देटा नहीं है। साथ कंट्री के एकिला हुजी समयुआ जगडा, वार्ग situation डेट होुँआ। और मेरे ट्वेंटी सिक्स थाउसंड बंस वे ड्रॉप्ट एसे जब कंट्रीज उनके अपनी तरफ से उनके अपनी तरफ से उनके ब्राजमी तिक निर्मे के बारे में वे करते हैं भारत के किलाफ ऐलगेशन दालने में कहां उसको सुनने वाले लोग भी दरूर सा रखेंगे तो देखिए बराक उबामा की जो लेगेसी थी अब अगयाद बराक उबामा की प्रेजिडेंसी खता हुए एक लंबा सुने बीच चुका है बराक उबामा के बाद ड्रम पाए फिर बार्डन का जो कारेकाल है ये भी खता होने को आ रहा है तो लोग थोड़ावाग खुल भालिया, पाकिस्तान, यहां पे तो कई वोग मारे गए और सबसे ऐठीव बात ये है कि ये सब उबामा ने किया था नोबल पीस प्राइज चीतने के बार्ड़ायत जब उबामा प्रेजिडेंट बने थी चीहा, जब ये बस प्रेजिडेंट बने थे ना तो इनका प्रेज सब्सक्राइब नोटिस किया होगा हमारी वित्मंत्री एक यह मैंचन करी थी कि युवाइस सी आई आफ की रिपोर्ट आती है वहाँ पर कहते हैं वो लोग के पिडिया को कंट्रीज ऑफ पॉर्टिकुलर कंसर्ण की लिस्पे डालो जिस लिस्ट में और डी चाइना पाकिस्त है मतलब एक ऐसी लिस्ट है युवाइस से की जहां पर वो लोग कहते हैं कि यह कंट्रीज हैं जहां पर रिलिज्जर्टीज पर अप्याचार हो रहे हैं उसमें चाइना पाकिस्तान इवर में पार कई कंट्रीज आपको वाबर मिल जाएंगे तो युवाइस सी आई आई आ युवाइस से नहीं पर अच्चिंट हैं दौकर टरिटेम पर कुछ अच्छ करेंगी दोगें तो न्रप के काई सबूर्टर थे करेंगें उनको काफी स्पोर्टर सैंद कर रहे घां के आप इशो में ऐसे बार कुछ जगा नहीं पर बोल के इस बारे में पुछ बोलेंगे अगर नहीं बोलेंगे, अगर बोलते हैं तो that will be huge, उस पर बाद में मैं सकता है, शॉर्ट वीडियो आपके लिए लियाँ, अगर वो स्टिट्मेंट आती है, तो नहीं वापस आते हैं, अपने क्वेशन की दरफ जो मैं आप से पूछा था, कि यह जो यहां पर आप देख रह और इंडिया तो दुनिया से ना यूणिकनेस की तरफ जा रहा है, मतलब ऐसा और मुबारे के पास नहीं है, लेकिन इडिया के पास है, मतलब कुछ बहुत ऐसी चीज़े हैं, जो इंडिया उन्में सबसे पहले आ रहा है, और यह चीज़े हमें माजी में सुनने को मिलते थ और किसी के पास नहीं है, लेकिन इंडिया अब इस तरह से आ रहा है, इंडिया के पास है, वो किसी और के पास नहीं है, यह थोड़ी सी बदल रही है, अब रही बात, अगर हम फुरू करें थोड़ा सा PM Modi के विजट के आ रहे तो PM Modi का जिस तरह से उनका warmly welcome किया गया है, औ फिर PM Modi, तुम्याय में आपको जिस तरह कहा है, वो ऐसे लागी नहीं था रहा, कि वो यूएस के अंदर वो ऐसे दख रहा थे शायद अपनी किसी Delhi के अंदर बैठे है, Mumbai के या किसी अपनी स्टेट के अंदर गूंपे रहा है, जहां पे लोग इतना ज़दा मगर मोधी जी म वो अपने आपने एक बहुत बड़ी चीज़ सी, फिर उसके बाद जहाए, एक जॉएंट स्टेटमेंट यूएस और इंडिया की जानग से और उनकी दूस्ती और उनका वो सारा मामला आपने देखा, और आने वाले वक्त में ये अगर यूएस और इंडिया गठे मिलके, पाकिसान के खिलाफ वो FATF की ग्रे लिस्ट में अगर पाकिसान तो पाकिसान तो पैसे एकनोमिकली बहुत जादा क्राइसिस में पड़ा हो और उपर से वो टेर्रिस्ट के अवाले से जब आ गया कि हम देखना चाहते हैं कि मनी लॉंडरिंग और पाकिसान की फिनांसिंग होती है तो फिनेंचल एक्शन टास्क को जाए उसके उपर भी अपना एक हो सकता है कि तो आगे बड़ी मुश्कुलों से पाकिसान उससे निकला था और दूसरा ये कि अगर उबामा की बात की जाए उबामा की स्टेटमेंट की जो अपनी वर्थ है वो अपनी जगा लेकिन लिए तकरीपन जितने भी मुस्लिम कंट्री उनके उपर चेह साथ जो मिजॉरिटी मुस्लिम कंट्री आप वहाँ पे आपने बाम्मिंग करवाई और सारा कुछ किया तो आप स्टेटमेंट्स देते हो रेकिन जब आप आप रिमेदे तब आपने क्या क्या आपने इस वक् तो ये बाहि के मुमालिक बहुत जादा इस चीज़ से फोकस करते हैं जबके इनमें भी ब्लैक वाइट हमेशा ये रहता ही रहता है रहता है और फिर अगर आप देखा जाए मुझे लगता था कि जलो ठीक है दूसरे मुमालिक पाकिस्तान रशिया इंडिया के खिलाफ कुछ आपने वह नहीं दिया और बेसिकर मुझे लगता है कि ये जो बाइट को भी हिट करने के लिए इनका था ना इक पॉइंट के आपने बात नहीं की कि कि इनको वह कार था मोधी जी का विजर्ट यूस का बहुत कामयाब हुआ और आट विजर्ट मुदी जी ने किये तो ये म आद रखे आला लिगा